नमस्ते है जी देखिए यहां क्या चल रहा है मंत्र जाप एक मंत्र जाप चल रहा है हिंदू सब्धेता का हिंदू परंपरा का ओम तर्यम्रकम यजाम हैं इसके बारे मांच हम चर्चा करने वाले हैं मंत्र हिंदू धरम के मंत्र के बारे में नहीं मंत्र जाप के बारे में ब मंतर जाप के बारे में एक साइन्स समझेगा आज कि क्यों यह ज़रूरी है जैसे कि मैंने अपने वीडियो में बताई था affirmation मंतर जाप भी अपने आप में एक affirmation है और affirmation के साथ इसमेन एक और बड़ी बात है बड़ी बात यह कि किस intention से कौन से sound को जापा गया है मतलब कि एक भक्त जब गाता है ओम तरे अंबकम या ओम नमाशिवाय जो भी चीज किसी भी धर्म का चाहई हो आयत हो muslims धर्म के या Christian धर्म के prayer हो तो वो जब बोलने के time वो जब गाने के time जो भरौना अंदर से निकलती है न वो बनती है vibration, वो vibration sound के form में आप कहीं पर भी बजाएंगे, उस जगह पर वही vibration vibrate होने लगेगी, वही positivity vibrate होने लगेगी और इसलिए हर सलस्थानों में जो लोग भी थोड़े से spirituality को जानते हैं या मानते हैं, वो लोग अपने कारे स्थल पर आ करके इस तरह की चीज़ों को ब जाते हैं, यह मंत्र जो आप खुद गाते हैं, करते हैं प्रेयर करते हैं, तो मंत्र एक तरह का prayer है, एक तरह का affirmation है, जो कि हम सब को करना चाहिए, आप जिस धर्म से भी बिलॉंग करते हैं, और अगर आप धर्म-धर्म को नहीं मानते हैं, कोई बात नहीं, spiritual होने के लिए धर्मिक होना जरूरी नहीं है, और धर्मिक अगर कोई इंसान है, तो वो spiritual हो सकता है, तो मुद्दा यह है कि आप कहीं पर भी काम करते हों, किसी भी जगा में भी काम करते हों, तो आपको अपने affirmations को हमिशन यहां रखने, आने के टाइम कुछ ऐसी बातों को कहना, कुछ ऐ आपके अंदर positivity को पैदा करता है, यह बहुत important है, और life में अगर हमें आगे बढ़ना है, तो सबसे important बात है कि हमें positive रहना होगा, positive रहने के लिए हमें positive बोलना होगा, positive सुनना होगा, positive सोचना होगा, तो जो हम सोचेंगे, जो हम बोलेंगे, जो हम सुनेंगे, वहीं हमारे action में हमारे behavior में reflect होगा और क्योंकि जो हमारे चीज़ हमारे रिजल्ट में देखेगा नोगर एक छोटा सा बदलाओ करने से अगर आपके लाइफ को बहुत अच्छा एक मोमेंटम मिल सकता है बहुत ही अच्छी सोच मिल सकती है बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिल सकता है एक science आपको समझा दी कि कैसे जो इंसान उस जगह पे बैट के बजन को गाया है उस मंत्र जाब को किया है तो उसकी जो ध्वनी है तो ध्वनी को समझने के जुरत भी नहीं हो ध्वनी की वाबरिशन में positivity है दूसरा कि वो गाया है जिस भाव से गाया है वो भाव ही आपके सुन उने मात्रे से आपके अंद्व उस आपको पैदा करेगा है तो हर चीज़ विचार है इस दूनिया में जो भी है विचार विचार है विचार ही वावे मिरसे हैं जैसे हमें ऒन के आँछाता हूं जापड़ा बहयगी पर से ह्वन निया जहां ध्यानं जाएगा वान और तो बिच्चों लोग रोज सुबह नौ बजे आते हो सबसे पहले मंतर जाप लगाना है टीवी पे पूरे जगह पे मंतर जाप मुझना चीए ठीक है जी ओके चलो नमस्ते है जी झाल झाल